Hello everybody, welcome to my channel. Last D P I वाली वीडियो में मैंने आपको बोला था कि अगर इस पर अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो मैं mouse dpi के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, और भाई उस पर करंटली अभी चौदह हज़ार व्यूज़ है और ऑलमोस्ट वन थाउजेंड लाइक्स है, और कमेंट्स में सब लोग यही बोल रहे हैं कि mouse dpi पे वीडियो लाओ, mouse dpi पे वीडियो चाहिए। तो ऑल राइट, ये रहा mouse dpi के ऊपर वीडियो और मैं बताता हूँ आपको कौन से कौन से टॉपिक्स मैं आपको कवर करने वाला हूँ इस वाले वीडियो में। फर्स्ट टॉपिक है difference between emulator D P I and mouse D P I. Second, which D P I Ruok, B two K and M sixteen F F uses. Third, best setting for non gaming mouse. Fourth, which D P I and which mouse I use personally. And fifth, best mouse for free fire. तो आज हम इस वीडियो में ये पांच टॉपिक कवर करने वाले हैं और वीडियो के एंड में मैं बताऊंगा सबसे अच्छा और बजट फ्रेंडली माउस जो कि आप ले सकते हो अमेजोन से, जिसमें आप free fire बहुत अच्छे से खेल सकते हो। तो वीडियो को एंड तक देखना और बिना कोई टाइम वेस्ट के यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यह है कि एमुलेटर डीपीआई और mouse dpi में डिफरेंस क्या है। दोनों ही डीपीआई है तो दोनों free fire में कैसे इफेक्ट करती है गेम प्ले के ऊपर, उसके ऊपर बात करते हैं सबसे पहले। तो जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो बताया था कि एमुलेटर में जितनी आप डीपीआई कम करोगे उतनी ही सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, but mouse D P I same to same mobile D P I की तरह वर्क करती है, जितनी डीपीआई आप बढ़ाओगे उतनी सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी। तो अब सेकंड क्वेश्चन ये आता है कि फेमस प्लेयर जैसे B two K, Ruok F F, M sixteen F F, जिनके अनबिलीवेबल हेडशॉट लगते हैं, वो कौन से डीपीआई यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले रुओक एफ एफ की बात करते हैं। उसने अपनी खुद की सेटिंग वीडियो अपलोड की थी अपनी खुद के चैनल पे ही, उसमें उससे बताया था कि वो sixteen hundred D P I पे खेलता है माउस की। उसके बाद बी टू के की बात करें तो बी टू के ने एक बार इंस्टाग्राम पे अपनी पोस्ट डाली थी या फिर स्टोरी डाली थी, मुझे ठीक से याद नहीं है, बट उसमें उसने मेंशन किया था कि वो sixteen hundred D P I पे खेलता है, कि मतलब वो भी sixteen hundred D P I ही यूज़ करता है। और लास्ट में एम सिक्सटीन एफ एफ की बात करें तो मैंने उसको खुद यहाँ पे पूछा था डी एम में इंस्टाग्राम पर कि आप कौन सी डीपीआई यूज़ करते हो माउस में, तो उसका आंसर आया था कि वो twelve hundred D P I use करता है और कभी कभी eleven hundred D P I भी यूज़ करता है। इन दोनों में से वो फ्लक्चुएट करता रहता है, कभी कभी वो इलेवन हंड्रेड यूज़ करता है, कभी कभी ट्वेल्व हंड्रेड यूज़ करता है। तो इन सब लेजेंड की mouse dpi जानने से आपको क्या पता चला? सबसे पहले ये बात है कि वो लोग सब हाई डीपीआई यूज़ करते हैं, मतलब थाउजेंड से ऊपर डीपीआई अगर कोई माउस में यूज़ करता है मतलब उसको हाई डीपीआई यूज़र बोलते हैं। और free fire ही ऐसी एक गेम है जिसमें इतनी हाई डीपीआई यूज़ होती है, वरना तो सारी गेम में almost eight hundred to thousand D P I use करते हैं बंदे जनरली। और free fire में ऑलमोस्ट थर्टीन हंड्रेड, sixteen hundred, कभी कभी टू थाउजेंड के भी ऊपर बंदे यूज़ करते हैं डीपीआई। तो फिर इसमें से यही कंक्लूजन निकलता है कि जो भी फास्ट मूवमेंट वाले प्लेयर्स है, जो भी फास्ट हेडशॉट मारते हैं, वो सब थाउजेंड के ऊपर डीपीआई रखते हैं। तो आपको भी एटलीस्ट थाउजेंड के ऊपर डीपीआई रखनी है और एग्जैक्टली कितनी रखनी है वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, तो देखते रहो पूरे वीडियो। तो थर्ड टॉपिक है यहाँ पर best setting for non gaming mouse. अभी मैंने लास्ट वीडियो जो अपलोड की थी उसमें काफ़ी सारे बंदों ने ये कमेंट किया है कि हमारे पास gaming mouse नहीं है, अच्छा माउस नहीं है, तो non gaming mouse पे अच्छी सेटिंग बताओ, अच्छी डीपीआई बताओ, क्योंकि उसमें डीपीआई सेट नहीं होती, आपको पता है। अगर आपके पास gaming mouse है तो आप डीपीआई सेट कर सकते हो, अगर आपके पास gaming mouse नहीं है तो उसमें ऑप्शन ही नहीं आता कि डीपीआई सेट कर पाओ। तो उसमें सेंसिटिविटी कैसे बढ़ाते हैं वो भी मैं आपको अभी बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको पहले जाना है विंडोज सेटिंग में, सेटिंग में जाके यहाँ पे टाइप करना है माउस और माउस सेटिंग में जाना है और नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे जाना है एडिशनल माउस सेटिंग पर।
उसके बाद यहाँ पे माउस प्रॉपर्टीज़ का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, वहाँ पे आपको जाना है पॉइंटर ऑप्शन पे और यहाँ पे जो फर्स्ट स्लाइडर दिख रहा है सिलेक्ट पॉइंटर स्पीड, वहाँ पे आपको स्लाइड कर देना है फास्ट की ओर, तो आपका जो पॉइंटर है वो फास्ट हो जाएगा और आपकी सेंसिटिविटी भी बढ़ जाएगी इन गेम में। मेरे पास gaming mouse है तो मैं खाली फोर पॉइंट ही रखता हूँ, अगर आपके पास नहीं है तो आप बढ़ा भी सकते हो। और उसके नीचे वाला जो ऑप्शन है उसमें अगर आपका टिक लगा हुआ है तो आपको अनटिक कर देना है, उससे आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी गेम में। मैं सजेस्ट करूंगा आप एक gaming mouse ले लो जो इतना महंगा नहीं आता है, चार सौ पाँच सौ में आपको अच्छा खासा gaming mouse मिल जाएगा। अगर आपको बाय करने में इंटरेस्ट है तो मैं नीचे लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में gaming mouse की, जो अफोर्डेबल है चार सौ पाँच सौ या हज़ार रुपये तक, तो मैं लिंक डाल दूंगा। जो जो अच्छा माउस मेरे को लगता है, मैंने बहुत सारे माउस यूज़ किए हुए हैं और मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस है gaming mouse में, तो जो मुझे अच्छे लगे उसके मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है अमेजोन की, तो आप चेकआउट कर सकते हो और आपको ख़रीदना तो ख़रीद भी सकते हो। और चार सौ पाँच सौ या हज़ार रुपये का तो भाई क्या ही बोले, इतना तो टॉपअप कर देते एक बार में। तो एक बार टॉपअप मत करो और चार सौ पाँच सौ का एक माउस खरीद लो, क्योंकि आप टॉपअप करोगे उससे आपका गेम प्ले कभी इंप्रूव नहीं होने वाला। बट एक नया gaming mouse खरीदोगे उससे आपका गेम प्ले नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगा। तो ये तो छोटी सी एडवाइस थी मेरी तरफ से। अपने बढ़ते नेक्स्ट टॉपिक पे। तो फोर्थ टॉपिक है मैं कौन सा माउस और मैं कौन सी डी पी I use करता हूँ पर्सनली। तो मैं जो माउस यूज़ करता हूँ वो लॉजिटेक कंपनी का है और उसका मॉडल नंबर है जी वन ओ टू, मतलब जी वन ज़ीरो टू, और उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आपको किसी को भी खरीदना है तो लिंक से खरीद सकते हो। और जो भी अच्छे gaming mouse होते हैं उसके बाद उसका सॉफ्टवेयर ज़रूर आता है, जिसमें आप उस माउस के डी पी I, lighting वगैरह सब कुछ सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो मेरे माउस में आप लोग चार डी पी I preset बना सकते हो। एट हंड्रेड से लेकर थर्टी टू हंड्रेड तक मेरी डी पी I जाती है माउस में। तो उसमें से मैं यूज़ करता हूँ कभी सिक्सटीन हंड्रेड, कभी फोर्टीन हंड्रेड, अभी करंटली मेरी फिफ्टीन फिफ्टी है, तो मेरी एकदम परफेक्ट कोई नहीं होती, बट आगे पीछे करता रहता हूँ। थर्टीन हंड्रेड से लेकर सिक्सटीन हंड्रेड तक बीच में कभी भी मैं कोई भी यूज़ कर लेता हूँ जो मेरा मन करता है। तो अगर आपके पास एक gaming mouse है तो आप स्टार्ट करो twelve hundred D P I से, और उसके बाद चेक करो आपकी मूवमेंट कितनी अच्छी हो गई है या फिर एक्यूरेसी कितनी अच्छी हो गई है। तो स्वीट स्पॉट यही है, ट्वेल्व हंड्रेड से लेकर सिक्सटीन हंड्रेड तक डी पी I use कर सकते हो आप free fire के लिए। ऑलमोस्ट सारे प्लेयर्स और सारे लेजेंड प्लेयर्स जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं वो सब लोग यही यूज़ करते हैं। तो आप भी खुद से ट्राई करो, खुद से देखो आपका एग्जैक्ट डी पी I कौन सा रहता है जो आपको कंफर्टेबल है खेलने में। अब आ जाता है अपने लास्ट टॉपिक पे, जो कि है best mouse for free fire. जैसे कि मैंने बताया, मैंने पहले से ही लिंक डाल रखी है डिस्क्रिप्शन में बेस्ट माउस की, तो आप देख सकते हो आपके बजट में कौन सा फिट होता है और उस तरीके से आप माउस खरीद सकते हो। तो चेकआउट करना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है सारी। And that's it for this video. और अगर इस वीडियो में भी अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं स्क्रिप्ट यूज करूंगा जो रेड नंबर वाली आती है, जो ब्राजील सर्वर में, मीना सर्वर में बहुत पॉपुलर है, और मैं वो यूज़ करूंगा। और उसके बाद मैं आपको आपका ना रिव्यू दूंगा कि भाई वो सही में वर्क करती है कि नहीं करती है, कि हैक की तरह उसमें आपकी आईडी बैन नहीं होगी। तो अगर आप चाहते हो वो वीडियो मैं लेके आऊँ तो इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो नेक्स्ट वीडियो में वो लेके आऊँगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.